अब हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे इनेटनेस की। तो इनेटनेस में क्या है, धारणा। तो फिजिकल ऑर्डर को देखेंगे तो अस्तित्व में बना हुआ है, exist is a reality, exist in a definite order. प्राणिक ऑर्डर को देखेंगे तो एग्जिस्टेंस में बना हुआ है प्लस ग्रोथ का काम उसमें हो रहा है। तो प्लांट और ट्रीज को देखेंगे तो अस्तित्व में बना हुआ है, दिख रहा है, और उसमें ग्रोथ का भी काम अपने आप चल रहा है। एनिमल में भी देखेंगे तो शरीर, एनिमल में दो चीजें हैं, शरीर और मैं। तो शरीर में, शरीर एग्जिस्टेंस में बना हुआ, ग्रोथ का काम चल रहा है, प्लस सेल्फ में जीने की आशा है। ऐसे ही ह्यूमन बीइंग में देखेंगे तो शरीर में एग्जिस्टेंस और ग्रोथ बना हुआ है और मैं में क्या चल रहा है, जीने की आशा चल रही है, लेकिन किसके साथ, कॉन्टिन्यूअस हैप्पीनेस के साथ। तो ये इनेटनेस बना हुआ है, चारों ऑर्डर की हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। सिमिलरली इनहेरिटेंस की अगर बात करेंगे तो फिजिकल ऑर्डर में क्या इनहेरिटेंस है, परिणाम अनुसंगीय है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड है कि एक एटम दूसरे से मिलके कुछ ऐसा ही बनेगा, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। तो कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड होता है फिजिकल ऑर्डर। प्राणिक ऑर्डर की देखें तो it is seed based. Seed based का मतलब कि जो पेड़ पौधे हैं, तो अगर देखेंगे तो आम के पेड़ से निकला हुआ नया जो पेड़ होगा वही आम का ही होगा। कोई बीज डालते हैं किसी पौधे का तो उससे वही पौधा निकलेगा, तो बीज अनुसंगी है, सीड बेस्ड है। लेकिन एनिमल ऑर्डर को देखेंगे it is वंश अनुसंगी, मतलब कि गाय का जो बच्चा होगा वो गाय ही होगा, शेर का जो बच्चा होगा वो शेर ही होगा, उसकी प्रवृत्ति भी शेर की तरह ही होगी। ये वंश अनुसंगी है। लेकिन जब ह्यूमन ऑर्डर की बात करते हैं तो इसकी इनहेरिटेंस शिक्षा संस्कार अनुसंगी है, मतलब ये एनिमल जैसा नहीं है कि रिक्शा चलाने वाले का बच्चा रिक्शा ही चलाएगा या आईएएस का बच्चा आईएएस ही होगा, ऐसा नहीं है। ये शिक्षा संस्कार अनुसंगी। आप देख सकते हैं कि कम पढ़े वाले लोगों के बच्चे भी बहुत अच्छा पढ़ लेते हैं, बहुत अच्छे से जगह जाते हैं, और बहुत अच्छा पढ़े हुए लोगों के बच्चे भी कुछ नहीं पढ़ते हैं और कहीं नहीं जाते हैं। तो ये देख सकते हैं। तो एनिमल ऑर्डर वंश अनुसंगी है, ह्यूमन ऑर्डर शिक्षा संस्कार अनुसंगी है। तो रोल ऑफ ह्यूमन बीइंग क्या है? रोल ऑफ ह्यूमन बीइंग तो यही है कि जो चार ऑर्डर है, फिजिकल, प्लांट और एनिमल ऑर्डर है, वो तो तीनों एक दूसरे से साइक्लिक, एक दूसरे के साइक्लिक ऑर्डर में है, वो परस्पर पूरकता के संबंध में काम कर रहे हैं, लेकिन ह्यूमन ऑर्डर नहीं कर रहा है। तो रोल ऑफ ह्यूमन बीइंग यही है कि ऐसा समझ डेवलप करें जिससे वो परस्पर पूरकता में काम कर सके, क्योंकि नेचर में सारी चीज़ें परस्पर पूरकता में अपने आप बना हुआ है।
तो जो हम बात कर रहे हैं इनेटनेस और इनहेरिटेंस की, तो देख सकते हैं कि जो नीचे वाला पार्ट है वो वहाँ नेक्स्ट जनरेशन है। तो नेक्स्ट जनरेशन क्या है? ह्यूमन एजुकेशन संस्कार। जहाँ तक आपका संस्कार पहुँचा हुआ है उससे आगे ही आपका नेक्स्ट जनरेशन होगा। तो नेक्स्ट जनरेशन किस पे डिपेंड कर रहा है? राइट अंडरस्टैंडिंग, राइट फीलिंग और मैं में निरंतर सुखपूर्वक जीने की आशा, ये सारा कुछ बना हुआ है। Harmony in Nature में एक और चीज़ देखें तो पता चलता है कि एरिया वाइज क्वांटिटी कितना है। तो फिजिकल ऑर्डर सबसे ज़्यादा क्वांटिटी है, उससे कम प्राणिक ऑर्डर, उससे कम एनिमल ऑर्डर, उससे कम ह्यूमन ऑर्डर। और तीनों चारों को देखें ना तो नीचे के तीनों अगर देखें, ह्यूमन ऑर्डर किस पे डिपेंडेंट है? तो एनिमल, प्राणिक और फिजिकल पे। एनिमल ऑर्डर किस पे डिपेंडेंट है? प्राणिक और फिजिकल पे। प्राणिक ऑर्डर किस पे डिपेंडेंट है? तो फिजिकल पे। तो ऐसा कह सकते हैं कि तीन सब एक दूसरे से कोरिलेटेड है। ये नीचे वाले जो तीनों हैं ये तीनों परस्पर पूरकता में, लेकिन ह्यूमन ऑर्डर ही नहीं है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है ह्यूमन ऑर्डर में ही। और ये कैसे दूर हो सकता है? केवल एजुकेशन संस्कार से ही दूर हो सकता है। ठीक है, तो हम लोगों ने harmony in Nature में क्या देखा कि चार ऑर्डर हैं अस्तित्व में नेचर में, चारों में चार ऑर्डर में से तीन ऑर्डर जो हैं फिजिकल, प्राणिक और एनिमल एक दूसरे के परस्पर पूरकता में काम कर रहे हैं, ह्यूमन ऑर्डर नहीं कर रहा है। ह्यूमन ऑर्डर को करने के लिए उसको नेचर को समझना है और सही समझ के साथ, शिक्षा संस्कार के साथ वो इन तीनों लेवल, इन तीनों ऑर्डर के साथ परस्पर पूरकता में जी सकता है। What are your assumption about nature? These are the questions. What do you and your family contribute to participate in maintaining the order in nature? ये क्वेश्चंस हैं, इसको हम इस Lecture के आउटकम के बेस पे सॉल्व कर सकते हैं। Okay, thank you.